हेलो एवरीवन, commerce adhhyan में आज हम देखने वाले हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट। मैं हूं पूजा यादव और आपको क्लियर करूंगी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मीनिंग क्या होती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में किन स्टेटमेंट्स को इंक्लूड किया जाता है और ये किस सेक्शन के अंदर आता है। क्योंकि 12th board के जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उसमें MCQs आएंगे तो वहाँ पर ये सेक्शन पूछ सकता है, अंडर सेक्शन पूछ सकता है या फिर उन स्टेटमेंट्स को पूछ सकता है कि क्या वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट हैं या नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं क्या होता है, तो बने रहिएगा वीडियो के साथ एंड तक। मीनिंग की बात करें यहाँ पर, so financial statement are the end products of accounting process. जैसे कि आप कोई भी जब काम करते हैं तो उसका एक एंड प्रोडक्ट होता है, एक एंड रिजल्ट होता है। तो जो भी आपका बिजनेस है, जो भी आप उसमें ट्रांजेक्शन कर रहे हैं ना, उससे रिलेटेड जो भी आप लेखा जोखा या अकाउंटिंग करते हैं, जो रिकॉर्ड रखते हैं, जो भी अकाउंटिंग का प्रोसेस है, आपका जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है उसका एंड रिजल्ट होता है या एंड प्रोडक्ट होता है, कहें तो इसका आउटपुट होता है उन ट्रांजेक्शन्स का, उन जो आपने उनका रिकॉर्ड्स रखा हुआ है उसका। ठीक है, क्या होता है, आउटपुट होता है या एंड प्रोडक्ट भी बोलते हो आप इसे। They provide information about the profitability and the financial position of a business, जो कि प्रोवाइड करता है आपको किसी भी बिजनेस की इंफॉर्मेशन के बारे में कि आप जान सकते हैं कि एक बिजनेस की प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, मीन्स वो किस तरीके से प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, लाभदायकता क्या है उनकी, ठीक है, लाभदायकता क्या है, प्लस उसकी फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है, उसकी वित्तीय स्थिति कैसी है, कि उसकी एसेट्स ज़्यादा हैं या फिर लायबिलिटीज़ ज़्यादा हैं या दोनों बराबर हैं। तो आप एक बिज़नेस की ये सारी चीज़ें जान सकते हैं उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देख करके, पढ़ करके, यूज़ करके। क्लियर। फाइनेंशियल स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो इसमें किन को इंक्लूड किया जाता है और किसे इंक्लूड नहीं किया जाता है। As per section 2 under section 40 of the Companies Act 2013, जो स्टेटमेंट की बात की गई है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात कही गई है, वो कही गई है कंपनीज एक्ट 2013 सेक्शन 2 अंडर सेक्शन 40 में ये बात बोली गई है। तो आप ये बात याद रखिएगा क्योंकि ये पूछ सकता है क्वेश्चन में, तो आपको टिक करना होगा करेक्ट सेक्शन पे। Okay, financial statement in relation to a company include the following. अब किन किन फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इंक्लूड किया जाता है जो एक कंपनी से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। So first point is a balance sheet as at the end of the financial year. तो हम सभी को पता है कि जो बैलेंस शीट होती है जो आप एंड में बनाते हैं फाइनेंशियल ईयर के, वो क्या होती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंक्लूड किया जाता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है। क्यों? क्योंकि वो उस कंपनी की क्या प्रेजेंट करती है, फाइनेंशियल पोजीशन प्रेजेंट करती है कि उसकी जो फाइनेंशियल पोजीशन है उसमें उसकी एसेट्स ज़्यादा हैं या लाइबिलिटीज़ ज़्यादा हैं या दोनों ही बराबर, ठीक है, इक्वल है। Second, a statement of profit and loss for the financial year. अब आप जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं या प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट जो बनाते हैं आप, उसमें क्या आप दिखाते हैं कि आपका नेट प्रॉफिट कितना आया है या आपका नेट लॉस कितना आया है एक कंपनी का एक पर्टिकुलर पीरियड में या फिर एक फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है, कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस हुआ है। Cash flow statement for the financial year. Cash flow statement, cash flow statement वो होता है जिसमें आपके बिजनेस के अंदर कितनी कैश का आउटफ्लो हुआ है, कितना इनफ्लो हुआ है। आउटफ्लो मीन्स कि कितनी कैश, कितना पैसा आपके बिजनेस से बाहर गया है, मीन्स आपने पेमेंट किया है, और कितना, और इन फ्लो का मतलब है, कैश इनफ्लो का मतलब होता है कि कितना पैसा आपके बिजनेस में आया है, मीन्स आपने कितना ज़्यादा कैश रिसीव किया है बाहर से, ठीक है। तो उसमें जो भी आप इनफ्लो या आउटफ्लो कैश का, कैश का रिकॉर्ड रखते हैं वो प्रेजेंट करता है क्या, कैश फ्लो स्टेटमेंट, और ये भी financial statements का पार्ट है, उसमें इंक्लूड किया जाता है। एक्सप्लेनेटरी नोट्स की बात करें तो आप इसमें क्या करते हैं, चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं कि किस तरीके से हमने किसको फाइंड आउट किया है, ठीक है। जैसे हमने कैपिटल कैसे फाइंड आउट की है, शेयर होल्डर्स फंड कैसे फाइंड आउट किए हैं, ये सारी चीज़ें आप उसमें शो करते हो, डिटेल में लिखते हो। तो ये भी किसका पार्ट है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट है। अब अगर हम बात करते हैं कि फाइनेंशियल ईयर जो होता है वो किस सेक्शन के अंदर आता है, जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का सेक्शन 2 अंडर सेक्शन 40 है। फाइनेंशियल ईयर का जो सेक्शन है वो सेक्शन 2 ही रहेगा, यहाँ पर 40 की जगह 41 हो जाएगा। सो कंपनीज एक्ट 2013 सेक्शन 2 अंडर सेक्शन 41 है फाइनेंशियल ईयर के लिए। तो ये पॉइंट आप क्लियर रखिएगा ताकि आपको आसानी हो, अगर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो आप टिक कर सकें करेक्ट आंसर पे। ओके, मुझे उम्मीद है आपको ये सारे पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, मैं आपको अच्छे से समझा पाई होंगी। और अगर मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ सो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए विजिटर हों तो विजिटर हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एंड आई एम सॉरी, मैं कभी-कभी तुलतुला देती हूँ वीडियो में, पर चलता है इतना, ठीक है। कमेंट में ये भी बताएं कि किन टॉपिक्स पर आपको वीडियो चाहिए, तो मैं उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगी। आपके डाउट्स अगर आपको हैं तो उन डाउट्स को क्लियर करने के लिए आप मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, आप मुझे अपने प्रॉब्लम्स को शेयर कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.